So hello everyone, JK Loan Job में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप यहाँ पे ऑफिशियली देख पा रहे होंगे, BSC NURSING की काउंसलिंग शुरू हो चुकी है आज से ही। जी हाँ, बिल्कुल आपने सही सुना, ये पूरा टाइम टेबल आप देख सकते हो। राजस्थान वालों के लिए, बिहार वालों के लिए, एमपी वालों के लिए, और जहाँ पर मॉपअप राउंड नहीं हुआ था। देखो राजस्थान में तो अभी शुरुआत है, बिहार में भी शुरुआत है और एमपी में भी शुरुआत है। तो ये काउंसलिंग का पूरा टाइम टेबल आ चुका है। मैंने आपको कल ही बता दिया था, अगर विश्वास नहीं हो रहा हो तो कल वाला वीडियो देख लेना। हंड्रेड परसेंट मैंने बता दिया था कि कल से आपकी काउंसलिंग शुरू हो जाएगी और ये आज देखो शुरू हो चुकी है। अब आप बोलेंगे सर राजस्थान वालों को कितनी बजे से फॉर्म भरना है आज, तो वो भी मैं आपको बताऊंगा कि राजस्थान वालों को, आर यू एच एस वालों को कितनी बजे फॉर्म भरना है, बिहार वालों को कितनी बजे से फॉर्म भरना है और क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पे लगाने हैं, कॉलेजों को किस प्रकार से भरना है ताकि कम अंकों पे भी आपका सिलेक्शन का चांस रहे। जी हाँ बिल्कुल, अगर आप तरीके से काउंसलिंग करवाते हो तो अगर आपके नंबर कम भी है तो भी सिलेक्शन के चांसेस बढ़ जाते हैं। अगर आप गलत तरीके से काउंसलिंग करवाते हो तो आपका स्कोर अच्छा खासा होने के बावजूद भी आप वंचित रह सकते हो गवर्नमेंट कॉलेज से। तो तरीके से आपको काउंसलिंग करवानी होगी। ये आज से ही आपकी काउंसलिंग शुरू हो चुकी है। सो चलिए मेरे प्रिय विद्यार्थियों, वन बाय वन करके सभी राज्यों का टाइम टेबल मैं आपको दिखा देता हूं। राजस्थान आर यू एच एस का भी दिखाऊंगा आपको, बिहार का भी दिखाऊंगा, एमपी का भी दिखाऊंगा और जो यूपी में अभी लास्ट राउंड है उसका भी दिखा देंगे। तो पहला तो ये देखो आप टाइम टेबल 18 अक्टूबर 2024, starting date online registration choice filling, यानी कि जो आप कॉलेज फिलअप करोगे, जो काउंसलिंग का फॉर्म भरोगे 18 अक्टूबर 2024, यानी कि आज से भर सकते हो। और टाइमिंग अभी मैं आपको दिखाने वाला हूं, इसमें लास्ट डेट रहेगा आपका 22 अक्टूबर। जी हाँ बिल्कुल, मात्र 3 से 4 दिन का समय मिलेगा आपको। आप ये मत सोच लेना कि हमने फॉर्म भरा था तो एक महीने का टाइम था पहले, जब आपने BSC NURSING के एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप किए होंगे ना तो जरूर आपको एक महीने का टाइम मिला होगा, लेकिन काउंसलिंग में मात्र 3 से 4 दिन का टाइम आपको मात्र मिल पाता है। तो अगर आपका कोई फ्रेंड सर्किल है तो उनको भी अलर्ट कर दो, वीडियो शेयर कर देना ग्रुप में, उनको भी पता लग जाए, नहीं तो फिर वो वंचित रह जाएंगे। फिर यहाँ पे देखो राउंड फर्स्ट का, राउंड फर्स्ट का जो अलॉटमेंट रहेगा वो 25 अक्टूबर से 28 अक्टूबर रहेगा। फिर आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन चलेगा 26 से 28। मैंने बोला था ना कि आईएनसी ने बोल रखा है कि 30 से पहले पहले सारा काम करवा लेना, तो वही हो रहा है काम। तो बेसिकली ये कौन से स्टेट का है, ये बिहार का है टाइम टेबल, ये देखिए बीसीसी, तो ये टाइम टेबल बिहार का है। अब आप बोलेंगे सर राजस्थान का, तो चलिए राजस्थान का भी दिखा देते हैं आपको अपडेट, क्योंकि सभी राज्यों का आ चुका है BSC NURSING COUNSELING को लेकर।
ये लीजिए, ये आर का नर्सिंग कोर्स के लिए आज से शुरू होगी काउंसलिंग। राजस्थान स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय के अधीन देश के 183 नर्सिंग कॉलेजों की सीटों के लिए काउंसलिंग की प्रक्रिया शुक्रवार से शुरू हो जाएगी। तो शुक्रवार हो गया आज, ठीक है, 18 अक्टूबर हो गया आज। तो कितनी बजे से फॉर्म आपको भरना है? क्या 10 बजे से भरना है, क्या 12 बजे से भरना है, या शाम को 5 बजे भरना है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पे देखो आप, आरयूएचएस कुलपति के निर्णय अनुसार प्रवेश प्रक्रिया में पारदर्शिता के लिए संस्थान का पेरेंटल एफिलिएटेड हॉस्पिटल एवं संस्थान का नाम भारतीय नर्सिंग काउंसलिंग की सूची में है या नहीं है, इसकी पूरी सूचना वेबसाइट पर उपलब्ध रहेगी। कौन-कौन से कॉलेज आईएनसी अप्रूवल है, कौन-कौन से आरएनसी अप्रूवल है, सारी सूची आज ये शाम को अपलोड कर देंगे, ताकि आपको पता रहे कि कौन-कौन से कॉलेज आईएनसी अप्रूवल है। क्योंकि आप कॉलेज में प्रवेश लेने जा रहे हो तो ये पहले आपको बताएंगे कि ये इनसे मान्यता प्राप्त है, वो तो मैं भी आपको बता दूंगा, क्योंकि सब्सक्राइब जो कर रखा है आप लोगों ने चैनल। अब देखो, सत्र 2024-25 में बीएस नर्सिंग की 183 कॉलेजों में 9240 सीट है, ये आपको पता होना चाहिए। बीएस नर्सिंग की कितनी कॉलेज है? कॉलेज तो 183 है, जिनमें सीटें कितनी है? 9240। अब यहाँ पर आप बोलेंगे सर फॉर्म कितनों ने भरा, आवेदन कितनों ने किए? तो देखो मेरे प्रिय विद्यार्थियों, यहाँ पर आवेदन जो किया है वो 79,000 प्लस ने किया है, देख लो आप, यानी कि 80,000 के करीब यहाँ पर आवेदन प्राप्त हुए हैं BSc NURSING के लिए। और एमएससी नर्सिंग की यहाँ पे 21 सीट है राजस्थान में, सॉरी 21 कॉलेज है और तीन सौ पैंसठ सीट है। फिर यहाँ पे आठ सौ बयासी पोस्ट बेसिक बीएस नर्सिंग के 40 कॉलेजों पे ग्यारह सौ पैंसठ सीट है और ते यहाँ पर 3300 आवेदन मिले हैं पोस्ट बीएस नर्सिंग के लिए। आगे बोला है 4 नवंबर से ज्वाइनिंग शुरू हो जाएगी, अंतिम तिथि 12 नवंबर रहेगी। Dean nursing chairman counselling board doctor Jogendra Sharma ने बताया कि कुलपति के फैसले से छात्रों को लाभ होगा। तो राजस्थान में आज शाम से काउंसलिंग शुरू होने वाली है। अब यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या लगाने हैं, क्योंकि बिहार में भी शुरू हो चुकी है, बिहार का पूरा टाइम टेबल मैंने आपको बताया, राजस्थान का भी सेम कुछ वैसा ही रहने वाला है टाइम टेबल। तो जी हाँ बिल्कुल मेरे प्रिय विद्यार्थियों, सही सुना, क्योंकि समय किसी के पास नहीं है। आईएनसी ने 30 अक्टूबर सभी को दे रखा है तो टाइम टेबल इसी प्रकार रहेगा, राजस्थान का भी, एमपी का भी, ठीक है, और बिहार का भी इसी प्रकार का इतना सा समय मिलेगा, क्योंकि सभी में वही first round, second round, third round होते हैं। यहाँ पर भी सेम वही कंडीशन है, तो वो आपको पता होना चाहिए। चलिए फिर यहाँ पे देख लेते हैं डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लगाने हैं आपको। अब यहाँ पे देखो मेरे प्रिय विद्यार्थियों, काउंसलिंग शुरू होने के नाते आपके पास ये डॉक्यूमेंट्स ओरिजिनल फॉर्म में होना चाहिए। जैसे कोई भी आईडी, जैसे आधार कार्ड, पैन कार्ड जो भी है आपका गवर्नमेंट आईडी वो होना चाहिए, कंपलसरी है। फिर आपका एक आईडी पासवर्ड ये इतना वो नहीं है। एक तो दसवीं का मार्कशीट ओरिजिनल होना चाहिए, बारहवीं का मार्कशीट आपके पास ओरिजिनल होना चाहिए। और फिर आपके पास जाति प्रमाण पत्र जो कास्ट सर्टिफिकेट है वो होना चाहिए, पासपोर्ट साइज के रिसेंट फोटो होना चाहिए, आपके हस्ताक्षर, अंगूठे के निशान, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी। इसके अलावा जो इम्पोर्टेंट है वो भी है एक टीसी। जी हाँ बिल्कुल, जो बारहवीं आपने की है तो वहाँ का टीसी यहाँ पे होना चाहिए। दूसरा आपका हेल्थ का सर्टिफिकेट, आप बोलेंगे सर अभी तो बनाया नहीं है, तो बनवा लो हेल्थ का सर्टिफिकेट। जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा तब ये काम आएंगे। काउंसलिंग तो आप रिजल्ट से भी करवा सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जो आपका BSC NURSING का रिजल्ट है उससे करवा लो, जो फॉर्म भरा था उससे करवा लो, लेकिन जैसे आपको कॉलेज मिल गया तो ये सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स चाहिए, क्योंकि आपने अगर इधर उधर जमा करा रखे हैं ना तो निकलवा लो आप, ये सारे डॉक्यूमेंट्स काम आने वाले हैं आपके। काउंसलिंग के बाद सीधा आपका सिलेक्शन हो गया तो कॉलेज में जाना होगा आपको ये सारे डॉक्यूमेंट्स लेके। और अभी जो काउंसलिंग करवाओगे वो तो ऑनलाइन आप किसी भी एक डॉक्यूमेंट से करवा लोगे, या तो एडमिट कार्ड होगा उससे करवा लोगे, या आपका रिजल्ट होगा उससे करवा लोगे BSC NURSING का। सो बिहार का ये टाइम टेबल आप नोट डाउन कर सकते हो, यही रहने वाला है पूरा आपका शेड्यूल। और राजस्थान यानी कि आर यू एच एस का शाम को स्टार्ट हो जाएगा लिंक, क्योंकि आज इन्होंने बोल दिया शुरू हो जाएगा, तो शाम को राजस्थान का भी पूरा लिंक एक्टिवेट कर दिया जाएगा। क्योंकि आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब करे रखा है ना, तो शाम को वीडियो बना देंगे एक और कि हाँ ऐसे ऐसे आपको ये काम करना है। तो डाउट हो तो कुछ पूछ सकते हो कमेंट करके, चैनल सब्सक्राइब कर लेना, पूरा अपडेट आपको पल पल का मिलता रहेगा।